तो भाई आप मेरे पीछे देख सकते हैं बिल्कुल खाली सुनसान जगा पे अपन आ चुके हैं अपन जा रहे हैं बहुत ही खुबसुरत जगा जो की यहां से अराउंड गेड़ घंटे कर रसता है और यह नो ब्यावर के आगी है ब्यावर से लगबग 30 किलोमेटर दूर है दर्बार जो की महादेव जी का बहुत ही प्राचीन मंदिर है तो बस आज वहीं का सफर अपन करने लगे हैं फिर उसके आगे भी बहुत जारी चीज़ें जो अपने कवर करनी हैं आज तो बस अभी थोड़ी दिर में निकलूँगा नाश्तावगरा करके तो सुबह के बच तो भाई आप मेरे पीछे देख सकते हैं बिलकुल खाली सुंसान जगा पर अपन आ चुके हैं और यह है रस्ते पर और जैसे कि अब अपन नसीराबा से निकले थे तो यह साइड में रस्ते में बहुत ही प्यारी जगा है जैसे देखे मेरे आप पीछे पूरी पहाडियों से लेस यह देखिया पूरा अंदर में रोड से बिलकुल अंदर आके अपनाएं यहां पर तो यहां पर थोड़ा सा अभी ड्रोन विगड़ उड़ाएंगे विकास व्यू बहुत ही बढ़िया यार तो फटवट से ड्रोन उड़ाते और बताना कि कैसे लगे आपको शॉट आते हैं फिर उसके बाद अपनी जर्नी कॉंटिन्यू करेंगे तो भाई यह सामने देखें मेरे कितना सुन्सान एरिया है पूरा और धूब इतनी तेज ना भाई कि हर चीद गरम होगी फोन भी गरम हो गया भाई और यह देखें पूरी लंबी पहाड़ी और इस साइड पे अपनी बिलो रानी खड़ी है यह थोड़ी सी चाहू है और जोशी खड़ा है साथ में तो यहीं पे अपन खड़े थे और ड्रो पाने बहुत ही बढ़िया बन हुआ है और इस साइड पर देखें बिल्कुल साफ पानी का नाला बह रहा है और बहुत ही खुबसुरत वियू है तो अब लगबग 6-7 किलिमेटर रह गया है जहां पर आपन जा रहे हैं सबसे पहले तो भाई अभी जस्ट अपना पहला ब्र रस्ता जाता है पूरा जहां पर अपने जाना है तो यहां से पूरा पहाड़ी वाला रस्ता है जहां पर अपना भी जाएंगे आस पहाड दरबार तो वहां पर महादेवजी का मंदीर है वहां पर पहुंचके आपको दर्शन कराएंगे अपन अपने जो रस्ता है वहां प के चल चुके हैं तो मैं धी आपको दिखाताू हूँ बिलकूल कच्चा रास्ता है तो आगे जाकर पूचा अपन नहीं उसुन के पूरी पहाड करें नहीं और औरbare फॉपसरी विज्टा पर और यह नसा रही है और उस lowORड़ यह द देखें-ँ पूरी पहाड़िय तो फाइनली अपन पहुंचों के है आस पहाड की दरबार यहां पे अपने पीछे बाइक पार्किंग कर दियो और मेरे पीछे आप गेट देख सकते हैं और इस साइड भी आप देख सकते हैं मंदिर का गेट बट यह नीचे से शुरुवात है इसकी बट यहां से मैंने पूरा यह बर्गत का पेड़ बहुत ही पुराना और बहुत ही बड़ा तो लोगों ने यहां पे अपने धागे बांदे हुए ताकि उनकी मननद वगरा पूरी हो यहां पे और आप देख सकते हैं कितना पूराना पेड़ है भाई साब और सामने दो सापों के जोड़े बन चुकी हैं अब कि मैं इतना पुराना होगा कम तकम 300-400 साल पूराना होगा और इस साइड आप देख सकते हैं लोगों ने पूरे अपने मननते मांगने के लिए धागे बांदे हुए और यह घंटी भी लटकी हुई है पूरी पेड़ के उपर माता जी सेवा कर रहे हैं सफा कि तो आप नहुदो यहां हो लना पूरा झालyin चाह्डितर आप अपनी कहें हैं कर दर्शन कर लिए और काफी प्रचीन है भई बहुत पुराना मंदिर है तो अब चलते हैं सीदा जो बढ़ा दरबार है कि मालगि lige का हमादेव जी का ऐस पाहड़ है दरबार तो वहां पे चलते हैं और दर्शन करते हैं महादेव जी के तो भई जैसे कि आप मेरे सामने देख सकते हैं यहां पे आप पढ़ सकते हैं यहां पे जो महंत महावीर पुरी जी महाराज यहां पे उनका यह जो आसन है यहां पे रहते हैं और इस साइड पे यह जो यहां से अपन अंदर आये थे पूरा तो यहां से अब पूरी उपर सीडिया चड़ के जाना पड़ेगा और सामने आपको महादेव जी का मंदिर दिख रहा है तो बस सीडिया चड़ते हैं और मुक्के मंदिर में पहुंचते है फटाफट से तो भाई आप देख सकते कि बहुत बढ़िया लगा होगा और मुझे तो ऐसी चीज़े देखके बहुत मजा आता है बाई बहुत डिफरेंट बहुत प्राचीन मंदिर बना हुआ है और पीछे का एरिया इतना बड़ा है सीडिया काफी चड़के जानी पड़ती है कम से कम जमीन से 200 फूट उपर मंदि मंदिर के बिल्कुल पास पहुंच चुके हैं और यह फाइनल सीडिया है जो की मंदिर के अंदर जाती है तो भाई यहां से व्यू चेक करिए मंदिर का और यह सामने बहुत ही खूपसुरुद महादेव जी का द्रशूर लगा हुआ है और यह पूरा गाउं है और अभी मं मंदिर पहुंच के ओपर फाइनली